पहुंच चुके हैं। भगवान राम के ससुराल से ये तोहफे आए हैं। 3000 से ज्यादा उपहार ayodhya पहुंच चुके हैं। Janakpur धाम जो कि मां जानकी का मायका है, राम जानकी मंदिर Nepal राष्ट्र से सनेश भार जो होती है वो निकली और लगभग 3 दर्जन गाड़ियों के साथ ayodhya के कार सेवकपुरम पहुंची, जिसमें 500 से ऊपर भगवान राम के ससुराल पक्ष के भक्तगण भी शामिल हैं, जो अपने साथ 3000 से ऊपर उपहार लेकर आए, जिसमें फल हैं, मिठाइयां हैं, सोने चांदी के गहने हैं, जो माता जानकी के मायके से उनके ससुराल तक पहुंचे हैं। और उनके गृह प्रवेश को लेकर के बहुत ही उत्साह Janakpur में भी देखने को मिल रहा है। और वहां से देखिए तोहफों को कैसे भेजा गया, क्योंकि ये परंपरा है कि जब बेटी का गृह प्रवेश होता है तो मायके से तोहफे आते हैं, ससुराल के लिए तोहफे भेजे जाते हैं और वही परंपरा एक बार फिर से निभाई जा रही है सनेश के रूप में।
में भव्य ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा का समारोह और देश और दुनिया भर में इस समारोह की खुशियां। फिलहाल माता सीता की मायके यानी कि Janakpur Nepal से तमाम गिफ्ट जो हैं, उपहार जो हैं, सनेशा के रूप में फिलहाल आपको तस्वीरों में नजर आ रहे होंगे, जिन्हें अभी कारसेवकपुरम में श्री राम जन्मभूमि बोर्ड के जो सचिव हैं चंपत राय को सौंपा गया है। और आप तस्वीरें में देखें तो तमाम सारे उपहार जिनमें वस्त्र हैं, आभूषण हैं, फल हैं, मिठाइयां हैं और अनाज हैं, तमाम ऐसी चीजें जो हैं वो Nepal यानी कि Janakpur से लाई गई हैं। ये आप तस्वीरें मेरे पीछे इधर देखिए, ये देखिए यहाँ पर आपको तमाम सारे जो उपहार हैं आपको तस्वीरों में यहाँ पर नजर आ रहे होंगे। और ये सारे ही उपहार जो हैं वो माता सीता के मायके यानी कि Janakpur से और राम जी की ससुराल जिसे कहा जाए वहां से आए हैं। आप देखिए यहाँ पर फल हैं, वस्त्र हैं, तमाम वो जीवन की जरूरत की चीजें जो हैं वो आपको तस्वीरों में सब नजर आ रही होंगी। <clears throat> और लोगों के नाम भी लिखे हैं जिन्होंने Janakpur से अलग अलग जगह से यहाँ पर चीजों को भेजा है। और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, अन्न भी है इनमें, क्योंकि भगवान श्री राम न सिर्फ अपने नए मंदिर में जा रहे हैं बल्कि उनके साथ माता सीता भी अपने नए घर में प्रवेश कर रही हैं। और यही वजह है कि उनके लोगों में यानी कि माता सीता के मायके के लोगों में भी वही खुशी और उल्लास नजर आ रहा है। 22 जनवरी को Nepal में भी जो है वो खुशियां मनाई जाएंगी, दीपावली मनाई जाएंगी। और आप देखिए इतना सारा उपहार आपको माता सीता के जो मायका है, उनकी माँ का घर है Janakpur, वहां से आता हुआ नजर आ रहा है। ये तमाम लोग यहाँ पर मौजूद भी हैं। आप लोग कहाँ से आए हैं?
हम Janakpur से आए हैं।
क्या नाम है आपका?
सागर बानिया।
सागर जी, ये बताइए, आप लोग की चेहरे की खुशी बता रही है कि भगवान राम नए स्थान पर जा रहे हैं तो खुशी Janakpur तक है।
ये खुशी Janakpur तक है, पूरा Nepal पे है। हम पूरा Nepal का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं।
हाँ,
हम पशुपतिनाथ से आए हैं।
हाँ।
Janakpur के निमंत्रण में हम यहाँ तक पहुँच गए।
क्या क्या लेकर आए हैं आप लोग उपहार में?
यहाँ उपहार में सारा वस्त्र, अन्न, मिष्ठान्न, सोन, चांदी सब है।
अच्छा, सब कुछ है।
हाँ, ज्वेलरी, गहना सब थोक है।
तो ये जो कोशिशें हैं कि सब लोगों ने की हैं, कैसे ये?
हाँ, मैं सबसे बड़ी बात क्या है, कि जब बहन का ससुराल में नया घर बनता है तो मिथिला का एक परंपरा है, हम लोग करते क्या है, संपूर्ण मिथिलावासी बहन के नया घर में घरवास जिसे कहते हैं, उस घरवास में जाने से पहले बहन को, दामाद को, बहन बहनोई दोनों को कपड़े, वस्त्र, सोन, चांदी, गहने जितने भी होते हैं वो, और साल भर दोनों बहन और दामाद दोनों साल भर खाए वो सारा अन्न, कपड़ा, सारा चीज सब मिथिलावासी हम लोग आज 15-20 रोज से लगे हुए थे और सब दे करके घर घर से जिसको श्रद्धा से सब ने घर को, चलो भैया अब तो बहन हमारी सिया बहन अब महल में जाएगी, इसलिए ये हर्ष के साथ हम लोग यहाँ सहभागी हुए।
वनवास खत्म हुआ माँ सीता का भी,
बिल्कुल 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 बिल्कुल। जो देखिए राम जी जब टेंट में थे उस समय जितना तकलीफ अवधवासी को था, उससे ज्यादा तकलीफ हम मिथिलावासी को था।
हम नेपालवासी को,
क्योंकि मिथिलावासी को तकलीफ इसलिए क्योंकि बहन को तो हमने महल में दिया था, लेकिन जो बहन इतना दिन से रह रही थी वो अब महल में जाएगी। तो ये खुशी, ये क्षण हमको लगता है युगों युगों में अब फिर नहीं आएगा।
ये फिर ऐसा मौका जीवन में नहीं आना है। गंगा सागर जी,
हाँ नहीं आएगा।
ये चेहरे की खुशी कि अपनी बहन के लिए देखिए साल भर के की व्यवस्था करके दी जाती है, साल भर का अन्न, अनाज, फल, वस्त्र, आप देखिए तमाम चीजें जरूरत की आपको तस्वीरों में देखिए जो श्रृंगार का सामान है वो भी नजर आ रहा होगा, आपको फल नजर आ रहे होंगे, तमाम तरह के देखिए ठेकुआ, पकौड़ियाँ, मेवे, सूखे मेवे, सारी चीजें आपको तस्वीर में नजर आ रही होंगी। और भी लोग हैं, हम उनसे बात करते हैं। उत्तम कुमार जी, ये बताइए कि कितनी खुशी आप लोग को है?
बहुत ज़्यादा खुशी, हम लोग जितना सोचे थे उससे भी ज़्यादा खुशी है। और ये राम मंदिर बनने का हम लोग का सौभाग्य एकदम बहुत ही अच्छा तरीके से जो यहाँ मंदिर बन रहा है वो बहुत ही अच्छा है। हम लोग हिंदू के लिए एकदम गौरव की बात है। और हम लोग Janakpur धाम से बिलोंग करते हैं, वहाँ से हम लोग आए भार लेकर के, ये बहुत बड़ी खुशी की बात है। जानकी मैया को घर मिल गया, ये हम लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है।
बहुत खुशी की बात। देखिए यहाँ पर ये जो महिलाएं हैं वो गाते हुए आपको तस्वीरों में नजर आ रही होंगी। कितनी खुशी आप लोग को?
बहुत ज्यादा खुशी है जो मेरी बेटी आज महल में जा रही है, उनके गृह प्रवेश का सामान लेकर हम लोग इस उत्सव में भाग लिए हैं।
तो ये आप बताइए, आप लोगों ने कैसे सामान सोचा कि क्या क्या सामान लेना है आप लोग को?
हम लोगों को पान, मखान, चूड़ा, दही, मेवा, मिष्ठान, लाई, चूड़ा, मुरही, खजूरी, पिरिकिया, मतलब मध, सूप, धनिया, तिलौरी, अदौरी, चावल, दाल, चूड़ा, सारा सामान, पान, मखान, पाग, दशरथ जी के पूरा कपड़ा, उनके पूरा परिवार का कपड़ा, सोना चांदी, यहाँ तक कि हम लोग चांदी का खड़ाव, तीर धनुष, सीता जी के लिए गहना, सारी चीज लेके आए हैं। लेकिन हम लोग के लिए, हम लोग गरीब हैं, हम लोग के लिए थोड़ा पड़ रहा है जो हम अपनी सीता को कुछ नहीं दे सके, बस इतना से सामान दिए हैं। क्या देंगे? प्रेम भाव दिए हैं जो मेरी सीता अब टेंट में नहीं बसे, महल में आ जाए, और महल की बेटी आज महल में आ गई है, ये बहुत खुशी की बात है।
आप लोग भावुक भी नजर आ रहे हैं।
क्या करे बेटी के खुशी से कि महल में आई इतने दिनों के बाद, जो हुआ हम सबसे लेके आए। हम क्या दे सकते हैं, हाँ? भगवान रामचंद्र जी को जो हमारे पास था वो उनके लिए चरण में समर्पण कर दिए। हाँ? और खुशी हो रही हूँ कि इतने वर्षों के बाद, हजारों वर्ष के बाद महल में वो जाएगी मेरी बिटिया जी। उतनी बड़ी महल में रहती थी, शादी हुआ वनवास गई, उसके बाद फिर राम जी छोड़ दिए, उसके बाद ayodhya वासी सब छोड़ दिए ने, देखिए उनको टेंट में बसा दिया। लेकिन आज इतना खुशी हूँ कि मोदी सरकार, योगी सरकार की हमारे बेटिया को महल दी रखी है, बहुत ज्यादा खुशी हूँ हम।
क्या कहेंगी, चेहरे पे खुशी बहुत है आप लोग के बिटिया के लिए बहुत सम्मान लेके आए।
बहुत बहुत ज्यादा खुशी है। भगवान इसी तरह उनको खुशी घर संसार बसा रहे और हम लोग को कुछ नहीं चाहिए। बाकी बेटी रोटी का रिश्ता है, हम लोग बना के रखे और हम लोग भी आए, ये लोग भी जाए, बस इतना हम लोग का कामना है। धन्यवाद।